फिर ऐसा क्या रीजन है कि गवर्मन्ट दिन राट नोट छापके ये गरीभी क्यों नहीं खतम कर रही है। यूएस का गोल्ड डिजर्व आसमान चूरा था, दुनिया का 80% गोल्ड यूएस के पास था, वहीं दूसरी तरफ बाकी कंट्रीज करजे में थी। अब बात यह है कि किसी करन्सी की वेल्यू जादा और किसी करन्सी की वेल्यू कम क्यों होती है, ये डिसाइड गौन करता है। इस टाइम तक मैक्सिमम गोल्ड यूएस के पास पहुँच चुका था, लेकिन धीरे धीरे फिर भी कंट्रीज अपनी कपैसिटी में ट्राय करनें थी अपनी एकनोमी को समालने की। 1947 में एक डॉलर बराबर था एक रुपए के, आज की डेट में ये एक डॉलर 76 रुपीज के बराबर है। तो ऐसा क्यों हो गया? कंट्रीज गोल्ड की जगा, यूएस डॉलर में ट्रेड करें। अब यूएस डॉलर में ही क्यों, बाकी करनसी में क्यों नहीं? जब demonetization भी हुआ था, तो गवर्मेंट ने 500 और 1000 के नोट से अपना वचन वापिस ले लिया था। गवर्मेंट जितना चाहे उतना पैसा चाप सकती है। फिर ऐसा क्या रीजन है कि गवर्मेंट दिन रात नोट चापके ये गरीभी क्यों नहीं खतम कर रही है। एक डॉलर के मुकाबरे जो रुपीज है वो 76 है। ये कौन बेट के decide कर रहा है और अगर कोई decide कर भी रहा है तो हम मान क्यों रहे हैं। और ऐसा क्या हुआ history में है कि सारी की सारी countries अपनी अपनी currency इसको पीछे चोड़के US डॉलर को global currency बनाने के लिए राजी हो गई। और सबसे important चीज कि ऐसी क्या situation बनी कि ये जो पेड की छाल से बना हुआ एक note का टुकड़ा है इसके लिए हर कोई दुकानों में, offices में जाके 8-9 गंटे काम करने लगा। इन सारी चीजों का जो जवाब है सिर्फ एक ही चीज में है कि ये पैसा है क्या और इसका evolution कैसे हुआ। दिये हुए price में खरीदने के लिए। ठीक इसी तरीके से पूरी दुनिया के अंदर जो products के price होते हैं वो ऐसी decide किये जाते हैं। जिसका नाम दिया गया है demand and supply। जब आप एक fruit की दुकान पे जाते हो और वहां देखते हो कि save का rate ज़्यादा है और केले का rate कम है। तो इसका मतलब यह नहीं कि save का color बहुत अच्छा है। इसका simple सा मतलब है कि save की demand जितनी है उस हिसाब से उसकी supply नहीं है। आप बीच-बीच में सुनते होंगे कि प्याज के rate बहुत जादा बढ़ गए हैं असमान चूर हैं। इसका simple सा मतलब यह हुआ कि प्याज की कमी हो गई है और उसकी जो price set करने वाला है वो वही चीज कर रहा है जो हमने अपने second hand mobile बेचने में की थी। एक company ने 100 cars बनाई और उसका price एक लाख रुपए रख दिया अब जिसके पास पैसे हैं वो तो जाके car खरीद लेगा और जिसके पास पैसे नहीं हैं वो या तो फिर bike से काम चलाएगा या फिर cycle से काम चलाएगा और एक दिन अचानक से ऐसा होता है कि government बहुत सारे पैसे print कर देती है और लोगों में बांड देती है अब लोगों के पास भी पैसा हो गया और market में बहुत सारा पैसा आ गया तो उससे होगा यह जो last time 100 लोग car खरीदने आए थे इस बार 1000 लोग car खरीदने आएंगे या फिर उससे भी जादा लोग खरीदने आएंगे अब जो car बना र खरने की बजाए बर्माद हो गई थी और लोग बोरी में भर भर के एक bread खरीदने जाते थे बच्चे इस तरीके से टौफी लेने जाते थे तो government के note चापने से सिर्फ महंगाई बढ़ेगी असली फायदा तब ही होता है जब resources बढ़ते हैं services बढ़ती है और अगर सरकार इस 5% है तो इसका मतलब यह हुआ कि अभी जो चीज आपको 100 रुपे में मिल रही है वो तकता वो पहले 95 रुपीज में मिल रही होगी अगर आप historic data उठा के देखोगे तो आपको clear picture मिलती है कि किस तरह से साल दर साल महंगाई ने लोगों की जेबे खाली की है और यही reason है कि ल आपको कोई भी पैसा तभी देता है जब आप उसको कोई value देते हैं या कोई काम करके देते हैं ओफिस में भी आपको salary तभी मिलती है जब आप उसके बदले में कुछ काम करते हैं value देते हैं एक दुकंदार को भी पैसा तभी मिलता है जब वो उसके बदले में कोई समान द लिखाया जो लंबे समय तक खराबना हो और उनकी वैल्यू जादा हो जैसे की गोल्ड लेकिन एक टाइम पर आके गोल्ड को लेके ट्रैवल करना गोल्ड में मिलावट का ध्यान रखना और उसकी सिक्योर्टी मेंटेन करना काफी जादा इंकन्विनियंट था फिर गवर्में यह जो रिषिट थी यही पेपर मनी में करन्वर्ट हो गई असल में इस पेपर मनी की अपनी कोई वैल्यू नहीं है यह सिर्फ एक कागस का टुकड़ा है लेकिन इस कागस के टुकड़े की वैल्यू तब बढ़ जाती है जब गवर्मेंट आपको भरोसा देती है कि इसको लेके आप इंडिया में कहीं भी जाओगे जितना अमांट इस पे लिखाया आपको उतनी वैल्यू मिलेगी एक नॉर्मल कागस और करन्सी में यही फर्क होता है कि करन्सी में आपको गवर्नर आफ इंडिया यह साइन करके वचन देता है कि मैं धारक को इतना पैसा देने का वचन देता हूँ और इस वचन की इतनी वैल्यू होती है कि इस पर हर कोई ट्रस्ट करता है जब दी मॉनिटाइजेशन भी हुआ था तो गवर्मेंट ने पांसो और हजार के नोट से अपना वचन वापिस ले लिया था और जैसे ही अपना वचन वापिस लिया था यह पां कि दरें जा रहा है और उनसे आप समाल लेने के बाद यह को कि यह रेड कलर का नोट है इसको हम रूपीज बोलते हैं इसमें हम आपको वचन देते हैं तो वो क्यों मानेगा और ऐसा ही हम भी उनके डॉलर को क्यों लेंगे और माल लो गर किसी सिचुएशन में हम उनसे करनस तो रशिया कह रहा है कि हम युएस डॉलर लेंगे नहीं अब इस केस में तो फिर यह हुआ कि युएस डॉलर सिर्फ युएस से ही टेड करने में काम आएगा क्योंकि कोई भी एक करनसी ऐसी नहीं थी जिसमें सब को विश्वास हो अब आपके अरिया में जो मेडिकल स्टो के लिए इधर से उधर ले जाना आसान नहीं था तो इस चीज का सलूशन निकालने के लिए लाया गया गया तो इसमें कंट्री की करनसी को गोल्ड से अटैच कर दिया गया तो एक हाइपोथेटिकल सिचोशन है मालों की इंडिया ने अनॉंस किया कि एक ग्राम गोल्ड की वैल्यू 20 रुपए है मतलब कि अगर कोई 20 रुपए लेके आएगा तो उसके बदले में उसको एक ग्राम गोल्ड मिल जाएगा और अगर कोई एक ग्राम गोल्ड लेके आएगा तो उसके बदले में उसको 20 रुपए मिल जाएगे ऐसे ही यूस ने अनॉंस किया कि एक ग्र यह दिकत कोई कंट्रीज के पंगे थे, यह कोई प्सक्राइथ करें पाहिं है, इसलिए अगधार नियों को आग यह दोड़ में पाहिने हैं, स्ट्राट किया एक्चुल में गोल्ड से ही ट्रेड हो रहा था बस करंसी एक मीडियम था अब आप कहोगे कि यह जो गोल्ड स्टेंडर वाला सिस्टम था इतना सही था तो इसको हटाये क्यों गया और हटाये भी गया तो फिर डॉलर को क्यों वेस बनाया गया देखे जब वर लडने का जरून था इसने कंट्री वायक कंट्री पैसा और गोल्ड सारा खत्म किया वर्ड जा घीरे धिर फिर भी कंट्रीज अपनी कपैसिटी में ट्राय करनी की लेकिन तब तक फिर से वर्ड वार सेकंड शुरू हो जाता है ये हिस्ट्री की सबसे एक्सपेंसिव वार थी इस बार कंट्रीज लिटरिली करजे में ढूप चुकी थी और यूएस ने कंट्रीज गोल्ड के बिहाब पे नोट शापके ट्रेड करती थी और जब गोल्ड ही नहीं है तो ट्रेड कहां से हो पाएगा और जब ट्रेड नहीं होगा तो कमाई कैसे होगी एक कंट्री की इसको लेके कंट्रीज मीटिंग करती है 1944 में जिसे ब्रेटन वोड कॉन्फरेंस क organization support करती हैं. इस meeting में ये decide हुआ कि बाकी countries के पास gold नहीं है तो एक काम ये हो सकता है कि countries gold की जगह US dollar में trade करें अब US dollar में ही क्यों? बाकी currency में क्यों नहीं? क्योंकि US एक लौती ऐसी country थी जिसके पास इतना gold था कि वो US gold की value के dollar बनाके all over world में circulate कर सकती है और same day US ने ये भी announce किया कि US dollar को कोई भी हमारे पास लाके gold ले सकता है या फिर gold लाके US dollar ले सकता है और एक ounce gold की value उन्होंने 35 dollar रखी अब इससे हुआ ये कि हर country किसी ना किसी resource में अच्छी होती है तो यहाँ पर ये कर सकती है कि US के साथ export करके वो अपने dollar के reserves बढ़ा सकती है और dollar के reserve होना यानि के gold का reserve होना तो जो country कभी भी convert कर सकती है ये एक तरीका बन गया trade करने का साथ ही साथ अपनी economy सुधारने का ऐसा कर करके US एक तरह से हर country की reserve currency बन गया हर country के पास dollar के reserves हो गए और ये एक तरह से global currency की तना काम करने लगी अब इसमें हुआ ये कि वेतना वार स्टार्ट हुई US के साथ और उसमें US की economy भी dip करी US ने dollar gold के reserve के comparatively ज़्यादा dollar sprint किये और उधर बाकी countries की भी एकनोमी सुधर रही थी 1965 में Charles G. Gallew जो की France के President ते अपनी navy बेजी और US को dollar देके ship के रास्ते से gold वापिस ले आए और धीरे धीरे बाकी countries ने भी यही चीज़ follow करी और अमेरिका ने gold की value से ज़्यादा dollar sprint कर रखे थे जो की all over world में घूम रहे थे तो US का gold reserve बहुत तेजी से कम हो रहा था और उसकी economy भी गिर रही थी 1971 में US के President Richard Nixon ने dollar को gold के link से हटा दिया इसका मतलब कि अब gold को dollar से और dollar को gold से convert नहीं कर सकते इसको Nixon shock भी बोलते हैं पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ा जटका था लेकिन सारी countries के reserve dollar में थे तो countries की मजबूरी बन गई dollar में trade करना और dollar global currency के रूप में सामने आया अब बात यह है कि किसी currency की value ज़ादा और किसी currency की value कम क्यूं होती है यह decide गौन करता है 1947 में 1 dollar बराबर था 1 रुपे के आज की date में यह 1.76 रुपीज के बराबर है तब आप पहले exchange से अपनी currency change करवाते हैं उसके बाद वहाँ का कुछ खरीद पाते हैं In fact, जब आप online US या Europe के product खरीदते हैं तो पहले आपको US dollar या euro खरीदने होते हैं उसके बदले में अपने Indian rupees देने होते हैं जिसे हम exchange बोलते हैं और फिर आप खरीद पाते हैं कोई समान ये चीज आपको इसलिए नहीं पता चलती है क्योंकि back end में bank आपके लिए ये सब कुछ कर रहा होता है तो जो country ज़्यादा valuable product produce करती है जिसकी resources और services की ज़्यादा demand होती है बाकी countries में उस country की currencies की value ज़्यादा होती है ये जो bread वाला example मैंने बताया इसे कहते है floating exchange जहां demand and supply के basis पर rate change होता है दूसरा होता है fixed exchange कुछ countries आपस में exchange rate fix कर लेती है जैसे साओधी और US के बीच में fix रहता है एक डॉलर बराबर रहता है 3.75 साओधी रियाल के बराबर demand and supply से इसका कोई लेना देना नहीं होता तीसरा होता है managed exchange जिसमें एक range होती है कि मालीज अगर आपने 3 से 5 की range set कर दी है तो demand and supply के basis पर rate तो change होगा लेकिन ना तो 3 से कम जाएगा और ना ही 5 से उपर जाएगा